रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रेम और जैसे कि आप जानते हैं मैं हर रोज़ आपके लिए वीडियो लेकर आता हूं। आज हमारा जो वीडियो है दोस्तों, नई सूरज में नई दिन के साथ, नई किरणों के साथ, नई उम्मीद के साथ आज आपको पॉजिटिव करने के लिए एक ये वीडियो मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ। दोस्तों जैसे ही मैंने ये देखा, मैंने ये न्यूज़पेपर में एक कटिंग पड़ी थी। यहाँ पर जो है एक महिला के बारे में जो सीकर की रहने वाली है, जिनका नाम परमिला नेहरा है। दोस्तों ये वाकई में युवाओं के लिए एक एक मिसाल की तरह है। दोस्तों इन्होंने पाँच साल में नौ सरकारी नौकरी क्वालिफाई कर ली है, नौ सरकारी नौकरी ज्वाइन कर ली है, निकाल ली है और अब भी इनकी, अब भी ये रेस में जो है लगी हुई है। इनके अंदर के बेमिसाल जुनून ने, जज्बे ने दोस्तों, इनके हौसले ने इनको ये कामयाबी दिलाई है। दोस्तों ये सीकर की परमिला नेहरा वाकई में युवाओं के लिए हम कह सकते हैं कि मिसाल है। अपनी मेहनत से वह थर्ड ग्रेड शिक्षक में व्याख्याता तक का सफर तय कर चुकी हैं। दोस्तों अभी भी आईएएस की तरफ उनकी दौड़ है। परमिला पहले थर्ड ग्रेड शिक्षक बने, फिर कई पड़ाव पार करके अभी हाल ही में फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता में इनका चयन हुआ है। दोस्तों इन्होंने पाँच साल के अंदर नौ सरकारी नौकरियों में इनका चयन हो चुका है। तो दोस्तों देखते हैं इनका किस किस नौकरी में अभी तक चयन हो चुका है। थर्ड ग्रेड शिक्षक 2015 में इनका चयन हुआ था। सेकंड ग्रेड 2017 में ये कार्यरत हैं और पटवारी 2017 से 2020 तक इनका चयन हुआ था। ग्राम सेवक में इनका चयन हो चुका है। महिला पर्यवेक्षक में इनका चयन हो चुका है। पुलिस कांस्टेबल में इनका चयन हो चुका है। एलडीसी में इनका चयन हो चुका है दोस्तों। एसएससी जीडी में इनका चयन हो चुका है और फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता यानी कि लेक्चरर में इनका चयन हो चुका है पिछले महीने ही, ठीक है ना। तो ये नौ नौकरियां जो है अभी तक इनका नौ नौकरियों में चयन हो चुका है। हम सलाम करते हैं दोस्तों ऐसी, ऐसे जुनून को, ऐसे हौसले को। इस तरह का हौसला अगर आपके पास है, आप भी जो है एक न एक दिन अपनी मंजिल को ज़रूर तय कर लेंगे, ज़रूर पकड़ लेंगे। तो दोस्तों आपका हर एक गोल होना चाहिए, आपको डिमोटिवेट नहीं होना चाहिए। कहा जाता है कि every sunset give us one day less to live, but every sunrise give us one day more to hope, always be happy. इसका मतलब है कि प्रत्येक सनसेट आपको एक दिन कम देता है जीने के लिए, ठीक है, एक दिन आपके जीने के लिए एक दिन कम कर देता है। लेकिन एवरी सनराइज, तो प्रत्येक सनराइज क्या करता है, आपकी एक नई उम्मीद आपको दे देता है, एक नई उम्मीद, एक नई उम्मीद, एक नया दिन और दे देता है आपकी उम्मीद को बढ़ाने के लिए। तो इसलिए आपको हमेशा खुश रहना चाहिए और आपको अपनी मंजिल को पाने के लिए हौसला बनाए रखना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं दोस्तों। बाकी वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। अगर चैनल, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बाकी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लें दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं, धन्यवाद।